आजी के दिन 27 फरवरी 1931 चंदर सेकर आजाद सहीद हुए थी बगत सिंग को फांसी देने की घोसना हो गई थी मारच में उसको बचाने के लिए चंदर सेकर आजाद इधर उदर भागदोड कर रहे थे किसी ने सूचना दे दी थी और उस समय आजाद कैसे लड़े थी क्या साहस दिखाया था आजाद ने उसके लिए दो लाइन है जो कभी देशनोंग में मैंने कभी असोक मोलवा से सुनी थी तुमको बताता हैं कि उस समय इस वेक्ति ने क्या विश्मे कारी दर से देखा होगा उन अलफेट पारक के पतों ने सहसा आजाद को घिर लिया फिरंगी कमबकतों ने पेरों की जुर्मट से कडमों की आहटाई समझ गए सेकर के गदारों ने अपनी जात दिखाई मिटा दूंगा फिरंगियों को आजाद ने कसम काई और अपने प्रयानों से भी प्यारी वोपिस तो लुठाई अपने दोस्त से का कि दोस्त समलो दुस्मन ने किया आघात है माना कि देशिंट मरने के तुम्हारे भी जज़बात है मगर जाओ तुम अभ्यान जारी रखना डरने की क्या बात है उनका दोस्त तुने छोड़ कर नहीं जाना चारा था तब आजाद ने कहा कि तुम क्या सोचते हो कि लड़ते लड़ते दम तोड़ दूगा मैं यह सोचते हो कि इन फिरंगियों को जिंदा छोड़ दूगा मैं अरे कायर कारतुसों की क्या बिसाद काल चक्र को मोड़ दूगा मैं मरत्यु सब की स्वामी नी आज उसका ये भरम भी तोड़ दूगा मैं आजाद के लिए एक सम्मोदन है जगदम बाका केहरी जगदम केहरी बोलते हैं सिर को जगदम बाका केहरी वो अलफ्रेट पारक में दाढ़ रहा था इंदर का एरावत इंकलाबी भसा में चिंगाड रहा था नील गगन में दिनकर भी अस्ता चल की और बढ़ रहा था भारत मा का कैला सिंग सेंकडो भेडियों से लड रहा था हुशला था जिमून था जजबा था हार भी कैसे मान लेता हिंदुस्तानी कौन था आजाद को कैद करने की मन में थी अभिलासा कदम कदम पर हाथ लग रही थी उनको निरासा धरी की धरी रह गई गोरों की अभिलासा आजाद की पिस्तोल बोल रही थी भद्र काली की भासा आजाद की पिस्तोल बोल रही थी भद्र काली सुमित्रा नंदन ने इंदर जीत को संगहर और आजिव नैन की सोगन खाकर मरिया दापुर सोतम ने दसानन को मारा सक्ती से वर पाकर जैदरत का कालब ने अरजुन भी करमे धनुस उठाकर आजाद ने तीन गोरे मार गिराए जैभमानी बोलकर अजाद ने पिस्तोल चलाया खाली इदर उदर जेबे चैक की एक गोली निकर के आई एक बार कुने मर्तियुने भगे को धुका दिया पिस्तोल की आखरी गोली ने अजाद को चोका दिया अजाद ने वो मिट्टी उठाई हे भारत मा समा करना तु मुझको आजाद होकर भी आजाद नहीं करा पाया मा मैं तुझको अरे मा के गरब में ही त्याग दिया था उसने मर्तियु के भैको दसों दिसाएं अचिंबित जानकर आजाद के निश्चे को थर्रा उठा काल पुरुस्वी जब आने बाले पल को भांपा त्रिमेणी का संगम सहम गया डोली धरा और अंबर भी कांपा तब युग युगांतर तक रहे आलो की देश भक्ती की मसाल जला दी आजाद ने अंतिम गोली बंदे मातरम बोलकर अपनी कनपटी पर जला दी अड़कपन में लिया गया संकल्प उसे अंतिम सनों तक याद रहा जीते जी आजाद था वो मरते दम तक आजाद रहा भारत का स्वाबीमान सम्मान बली हो गया अधुट वेबह से और घंटों तक दूर रहे फिरंगी आजाद के सवसे